कि महिला शक्ति वंदन के नाम से ये जो बिल है वो पटल पर रख दिया गया है ताकि नारी सशक्तिकरण और ज्यादा इसको बढ़ावा मिले।
जी, पहले तो बहुत बहुत बधाई आज के लिए। आज बहुत बड़ा दिन है, नई आज संसद भवन का उद्घाटन, नई पेशकश हुई और सबसे पहले महिला आरक्षण बिल, जिसको आपने नया नाम दिया, आपने मतलब सरकार ने नया नाम दिया,
सरकार ने, क्योंकि लोकसभा में 78 महिला सदस्य हैं और राज्यसभा में 29 महिला सदस्य हैं, यानी कि 14 और 12 का रेशियो यहाँ मिलता है। इसको भी बढ़ावा कहीं ना कहीं मिलेगा।
बिल्कुल बढ़ावा मिलना चाहिए इसको। और मैं आपको बता दूं कि लोकसभा में महिला संसद 1977 में कुल महिलाएं 19 थी, आज 2019 में 78 हैं, मतलब 14% आपकी महिलाएं आज हैं, जिसको 33 होने जा रहा है।
News World India देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण।
और मैं हूं हरीश असवाल।
नई संसद में आज पहला विधेयक रखा गया। लोकसभा में महिला आरक्षण बिल पेश किया गया है, या ये कहें कि नारी शक्ति वंदन इसका नया नाम है। इसी नाम से इसे आज पटल पर रखा गया है। हालांकि अभी ये पास नहीं हो पाया है, लेकिन लोकसभा में इसे पेश जरूर कर दिया गया है। इसमें सदन के अंदर, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, महिला आरक्षण का जो परसेंट था वो बढ़ा दिया गया है। तो ऐसे में अब हर जगह हर कोई यही सवाल कर रहा है कि सदन के अंदर महिलाओं का आरक्षण बढ़ाने से जो बाहर की महिला है उनको क्या लाभ होगा, इससे उनकी आवाज़ कैसे सदन के अंदर तक पहुंचेगी। अगर उदाहरण के तौर पर मैं बात करूं तो मणिपुर एक ऐसा मामला था जो महिलाओं से जुड़ा हुआ था। तो क्या ऐसे मामलों पर बहुत जल्द एक्शन लिया जाएगा या फिर जो बहस अभी सदन के अंदर होती है वो बहस कुछ अलग तरीके से होगी? हरीश जी, महिला आरक्षण पर हम बहुत सालों से बात करते आए हैं। कांग्रेस भी इसे लेकर आई थी लेकिन पास नहीं हो पाया बिल। फिर उसके बाद लोग इसे भूल गए। नरेंद्र मोदी की सरकार आई, फिर बात होने लगी कि महिला आरक्षण बिल पर हम काम करेंगे और आखिरकार आज वो दिन आया कि महिला शक्ति वंदन के नाम से ये जो बिल है वो पटल पर रख दिया गया है ताकि नारी सशक्तिकरण और ज्यादा इसको बढ़ावा मिले।
जी, पहले तो बहुत बहुत बधाई आज के लिए। आज बहुत बड़ा दिन है, नई आज संसद भवन का उद्घाटन, नई पेशकश हुई और सबसे पहले महिला आरक्षण बिल, जिसको आपने नया नाम दिया, आपने मतलब सरकार ने नया नाम दिया।
सरकार ने।
और नारी से शुरुआत जब करिए ना, तो घर की महिलाओं को पूजने का काम जैसा होता है, उसी तरह से कि बोलते हैं नारी के अंदर लक्ष्मी का वास है, उसी तरह से आज गणेश चतुर्थी के तौर उसमें भी आज नारी को पहले रखा गया और नारी के विषय को आज संसद भवन में पहला बिल पास करने के लिए रखा गया। वैसे तो काजोल, ये बिल जो है आज से नहीं, ये काफ़ी सालों से बिल को पेशकश होती रही है, पर आप इसका रिकॉर्ड देखोगे, जब भी इलेक्शन की बारी आती थी उससे एक साल पहले, 6 महीने पहले ये बिल हमेशा रखा जाता था।
आज भी यही है स्थिति, यही है, पर इस बारी पास होने के पूरे चांसेस हैं क्योंकि
क्योंकि कांग्रेस भी इसका समर्थन कहीं ना कहीं कर रही है।
कांग्रेस भी इसका समर्थन कर रही है। कांग्रेस ये कह रही है कि हम तो पहले से ही चाहते थे कि ये बिल पास हो और हम लोगों ने इसको राज्यसभा में ऑलरेडी पास कराया था और लोकसभा में भी इसको, पर जैसे अमित शाह ने कहा आज कि ये पास नहीं हुआ था क्योंकि सरकार बदली, समय बदला, और अगर कोई चीज़ नहीं हुई तो ये एग्ज़ाम के बच्चे की तरह है कि आपने पढ़ाई तो पूरे साल की पर एग्ज़ाम नहीं हुए तो इसका मतलब उसको रिपीट करना पड़ेगा। तो इसी तरह से बिल को रिपीट किया गया है और इसका नाम भी बदल दिया गया है
नारी शक्ति वंदन इसका नया नाम मिला है, यानी कि नारी को और ज़्यादा सशक्त करना सदन के अंदर, ताकि महिलाओं की जो आवाज़ है वो एकदम सशक्त तरीके से उठ सके।
ना। बिल्कुल।
बातें तो पहले भी होती रही हैं, महिलाओं के मुद्दे उठते रहे हैं, मणिपुर का भी मुद्दा उठा है, उससे पहले चाहे जितने भी महिलाओं से जुड़े मुद्दे उठे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो वो संख्या बल नहीं था। अब संख्या बल भी ज़्यादा होगा, आरक्षण भी ज़्यादा होगा।
अब मैं इसी में बताऊं आपको थोड़ा सा।
हाँ।
पहले नारियों के साथ क्या होता था, नारी आरक्षण बिल के ऊपर हमने पहले भी चर्चा करी, कई कोटा ऐसे बनाए गए, मतलब प्रधानी में ऐसे हुआ कि यहाँ से महिला आरक्षण है, महिला का, पर क्या होता था कि महिलाओं को आरक्षण देने के साथ चुनाव में तो महिलाएं उतरती थी, पर बाद में एक पद दे दिया जाए प्रधानपति, तो महिलाओं के पति जो होते थे वो प्रधानपति का पद, एक अजीब सा पद उन्होंने बना दिया।
हाँ, और ये प्रोसेस आज भी है।
ये प्रोसेस आज भी है। तो अब धीरे धीरे कम हो रहा है, महिलाएं जागरूक हो रही हैं। महिलाओं के लिए बहुत बड़ी बात है कि आज पहले उनके 81 सीट थी, आज 181 होने वाली है। और मैं समझता हूँ कि समाज में जो दबी कुचली महिलाएं हैं, जिनकी आवाज़ जो आप सोशल मीडिया का ज़माना है, आप जाएंगे ना गांव-गांव, आपको एक से एक टैलेंट नज़र आएगा जो वाकई में देश को बदल सकते हैं। और शायद किसी कारणों से वो महिलाएं पीछे रह गई हैं, उनके घर से उनको सपोर्ट नहीं मिलता, उनके समाज में वो सपोर्ट नहीं मिलता। अब वो वक्त बदल गया है, वो वक्त आ गया है कि अब वो अपनी आवाज़ सोशल मीडिया के थ्रू या कैसे भी करके वो वहाँ तक पहुँच गई है। आज 181 की संख्या के लिए भी उनके लिए कोशिश हो रही है और शायद ये पास भी होगा।
और ये वक्त बदलने के लिए ही जो अनारक्षित महिला सीटें थी वो 138 है। जैसा कि हरीश जी ने भी बताया कि कुल महिला रिजर्व सीट जो है वो 181 है। इसमें SC ST reserve सीटें जो है वो 43 हैं। न्यू इंडिया का महिला सशक्तिकरण कैसा होगा, 15 साल बाद क्या सीटों का रोटेशन होगा, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। बोनस फायदा जो है वो SC/ST महिलाओं को मिलने वाला है। रिजर्वेशन पीरियड वो भी 15 साल का होगा। कहाँ आरक्षण है ये लोकसभा और विधानसभा में दोनों में। बिल में क्या है, महिलाओं को 33% रिजर्वेशन।
और इस तरीके से अगर देखें तो सियासत में महिला शक्ति बढ़ेगी, क्योंकि लोकसभा में 78 महिला सदस्य हैं और राज्यसभा में 29 महिला सदस्य हैं, यानी कि 14 और 12 का रेशियो यहाँ मिलता है। इसको भी बढ़ावा कहीं ना कहीं मिलेगा।
बिल्कुल बढ़ावा मिलना चाहिए इसको। और मैं आपको बता दूं कि लोकसभा में महिला संसद 1977 में कुल महिलाएं 19 थी, आज 2019 में 78 हैं, मतलब 14% आपकी महिलाएं आज हैं, जिसको 33 होने जा रहा है।
हम्म हम्म हम्म
14% अभी भी है, ठीक है। और इसको जब 1996 में पहली बार देवगौड़ा सरकार में पेश किया गया था, इसका विरोध करने वाले लोग कौन थे, आप आश्चर्य रह जाओगे।
वो जानना जरूरी भी है।
जो पार्टियां आज बोलती हैं कि महिलाओं के हक की बात करती हैं, वही लोग इसके विरोध में भी थे।
महिलाओं की हक की बात करती है।
मुलायम सिंह यादव, लालू यादव इनका विरोध कर रहे थे।
जिनकी पत्नी आज कह रही है कि 50% आरक्षण होना चाहिए।
हाँ, आज उनकी अखिलेश यादव की पत्नी ने कहा, डिम्पल ने, कि 50% आरक्षण होना चाहिए।
हम्म हम्म
आरक्षण पे भी आरक्षण की मांग हुई है कि 50% होना चाहिए, ठीक है, मांग जायज़ है, पर पीछे का इतिहास देखें, जब सरकार में थे तो उन्होंने इस चीज़ को विरोध किया था।
हम्म
शरद यादव ने तो एक बहुत बड़ी टिप्पणी कर दी थी, पर कटी महिलाएं कह दिया था उन्होंने तो सोचिए कि वो महिलाओं को क्या समझते थे, उनकी नज़र में महिलाओं की क्या इज्जत थी, जब वो पर कटी महिला कह के उन्होंने संबोधित किया था।
हम्म
तो वो उस ताकत को उस टाइम पे भी नहीं समझे थे कि ये ताकत है क्या। आज वो वक्त आ गया है फिर से। वाजपेयी सरकार में इसकी कोशिश हुई थी और हा हुल्ला के साथ ये बात खत्म हो गई थी। 2003 में सरकार ने फिर कोशिश करी थी, फिर से ये पास नहीं हो पाया था। और 2010 में, जैसे कि मैंने पहले बताया, बिल राज्यसभा में पेश किया गया था और आरजेडी और सपा ने सरकार को वापसी की धमकी दे दी थी, वो इसके पक्ष में नहीं थे।
हम्म
अब सोचिए कि जो आज होड़ लगी है, आपने सुबह से आप भी देख रहे होंगे चैनल पे, और होड़ लगी है कि आरक्षण तो हम पहले से चाहते थे, महिलाओं के हित में, इलेक्शन का टाइम है ना, तो महिलाओं के हित में कांग्रेस कहती है कि हमने तो पहले राज्यसभा में पास किया था, पर कांग्रेस आज BJP के साथ नजर आई इस आरक्षण बिल को देखते हुए।
हम्म और हम महिलाओं के हित में हमेशा से ये बोलते आए हैं। हम्म हम्म
आप ममता बनर्जी की बात कर लें, ममता बनर्जी के यहाँ से भी वो आया है कि महिलाओं को लेके जो ममता बनर्जी ने काम किया है, ये उससे प्रेरित होके, मैं तो बोलता हूँ एक दूसरे से प्रेरित होके ही काम करना चाहिए।
हम्म यानी क्रेडिट लेने की कोशिश हर कोई कर रहा है क्योंकि चुनाव नजदीक है।
क्रेडिट पर मैं महिलाओं को बोल दूं, क्रेडिट कोई भी ले, फायदा आपका होने वाला है, आपकी बात पटल पर रखे जाने वाली है।
हम्म बिल्कुल।
आगे चलकर भी आप लोग इसी तरह से एकजुटता दिखाते रहें, महिलाएं सामने आती रहें और महिलाओं का भला अपने आप हो जाएगा। जहां महिलाओं का भला होगा ना, वहां देश का भला अपने आप हो जाएगा।
बिल्कुल, और ये सोचने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि ये जो आरक्षण है वो तो लोकसभा और राज्यसभा में मिला है, इससे देश की बाकी महिलाओं को क्या होगा। देखिए, देश की आवाज़ तो सदन के अंदर ही रखी जाती है। कुछ भी मुद्दा हो सदन के अंदर से कोई भी मुद्दा हो वहाँ पे उठेगा, उस पर चर्चा होगी, फिर उसके बाद वो बिल जो है पेश किया जाएगा और उसके बाद जो समर्थन मिलेगा उससे कहीं ना कहीं महिलाओं को उनका हक मिलेगा।
बिल्कुल। नहीं, विधानसभा में भी इसका आरक्षण का बिल,
हाँ, तो ये सोचने की ज़रूरत है कि महिलाओं के लिए, देश के हर कोने की महिला के लिए फ़ायदेमंद है। कुछ भी योजना आती है उसका लाभ बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों तक पहुंचेगा, एक संख्या बल बढ़ेगा तो आपकी आवाज़ और ज़्यादा मजबूती के साथ सदन के अंदर रखी जाएगी।
कुछ भी योजना है, बिल्कुल।
ये हमें सोचने वाली बात है। कुछ लोग कह रहे हैं हरीश जी कि 2024 नज़दीक है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महिला आरक्षण बिल लाकर, नारी शक्ति वंदन लाकर एक मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है और जो आधी आबादी है अब वो मोदी जी के साथ हो जाएगी।
देखिए, मोदी जी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग तो करते ही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, और मीडिया मैनेजमेंट भी बहुत अच्छे से जानते हैं वो।
हम्म
मैं मैनेज करने को गलत ढंग से नहीं बोल रहा हूँ, उनको पता है कौन से समय पे कैसे बैटिंग करनी है।
हम्म हम्म
उन्होंने अपने 5 साल में कैसे कौन से स्टेप में क्या करना था। पर हाँ, मैं इस गवर्नमेंट की तारीफ़ करना चाहूँगा, ये 370 को आज हटा सकते थे जो इन्होंने शुरुआत में कर दिया था, तो सबसे बड़ा बदलाव थे तब भी ला सकते थे।
शुरुआत में कर दिया। हम्म
महिला आरक्षण को पहले रख सकते थे, 370 को आज कर सकते थे, जिससे एक बहुत बड़ा मैसेज वर्ल्ड में गया था। तो ऐसा नहीं है, इन्होंने सिर्फ, मैं बोलूँगा सरकार ने अपने वादे पूरे करते जा रही है, और इन वादों में उन्होंने जो जो वादे लिखे थे मेरे हिसाब से कोई बचा नहीं है अब।
हम्म हरीश जी, देखा जाए तो नारी शक्ति वंदन से हम बहुत कुछ तो समझ ही रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वैश्विक तौर पर भी ये मैसेज चला गया होगा कि जो लोग वैश्विक स्तर पर ये समझते थे कि भारत की महिला जो है वो सिर्फ कामकाजी महिला नहीं हो सकती है, वो सिर्फ घर बार संभालने वाली महिला है, आज जब संख्या बल बढ़ा है तो इससे कहीं ना कहीं एक मैसेज चला गया है कि हाँ, अब जो हमारा देश है वो पूरी तरीके से पुरुष प्रधान नहीं है, अब महिलाओं की भी आधी आबादी जो है हमारे देश की उसकी पूरी भागीदारी है।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो पहले भी हमने एक कार्यक्रम जब हमने किया था काजोल, आपको याद होगा, मैं महिलाओं को लेकर हमेशा बोलता था कि वो घर बनाती हैं तो घर बनाना कोई आसान काम नहीं है।
हम्म
पहले तो उस काम को हल्के में बिल्कुल कोई भी ना ले, और आप एज अ महिला आप तो समझ सकती हैं कि घर बनाना कितना मुश्किल है। तो उसी प्रकार से मैं बोल रहा हूँ कि महिलाओं के लिए आज जो स्ट्रोक खेला गया है ये नरेंद्र मोदी जी को बहुत अच्छी तरह से पता है, और इसके पीछे स्ट्रैटेजिक प्लानिंग और पूरा कितनी महिलाएं हैं, कौन सी महिलाओं को इससे बेनिफिट मिलेगा, कैसे इस देश का भला होगा, कैसे हम आगे चल सकते हैं, सिलेंडर के दाम कम कर देना, रक्षाबंधन पे अलग से उपहार दे देना, और अब महिला बिल पे।
हम्म हम्म
इसी प्रकार से उन्होंने एक मैसेज बहुत क्लियर कर दिया है कि उन्होंने आज एक और कहा कि भगवान ने मुझे चुना है कुछ अच्छे कार्य करने के लिए। मैं बोलता हूँ कि अगर आपको इस काम के लिए चुना है तो आप करिए।
यानी कहा जा सकता है कि नई संसद के साथ नई नींव जो है नए भारत की आज रखी जा रही है। और अभी आने वाले जो 4 दिन 3 दिन रहने वाले हैं हरीश जी, वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, क्योंकि अंदर खाने ये सुगबुगाहट है कि बहुत कुछ बदलने वाला है, कुछ ऐतिहासिक ज़रूर होने वाला है। देखिए, महिला आरक्षण बिल को लेकर तो पहले से ही चर्चा थी।
आज लक्ष्मी, बिल्कुल बिल्कुल, आज काजोल लक्ष्मी पूजन हो चुका है, आज लक्ष्मी की पूजा हुई है। आने वाले 3-4 दिन जो हैं, मुझे कुछ बड़ा होने की आशंका नज़र आ रही है।
क्या लगता है इन्हीं 3 दिनों में वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर कुछ बड़ा?
अब मुझे पता नहीं, अभी मैं कुछ कमेंट नहीं कर सकता, बट कुछ बड़ा होने की आशंका मुझे नज़र आ रही है और ऐसा कुछ बड़ा होगा कि जो किसी ने सोचा भी नहीं होगा। ऐसा
अच्छा, महिला आरक्षण पर हम बात कर रहे हैं। देखिए, लोकसभा में तो हो सकता है कि बहुत आसान हो क्योंकि कांग्रेस साथ है, लेकिन राज्यसभा में क्या मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि इसकी फायदे भी गिनाए जा रहे हैं, तारीफें भी हो रही हैं, लेकिन कुछ पार्टियां ऐसी
नहीं, कोई मुश्किल नहीं होगी इसमें।
हैं जो आवाज़ उठा रही है।
कुछ पार्टियां, उनकी संख्या बल बहुत कम है। इसका जो विरोध करेगा उनकी संख्या भी सामने आएगी और जो विरोध करेगा वो एक तरह से महिलाओं का विरोध कर रहा होगा, तो इतना जोखिम तो कोई ले नहीं पाएगी कोई पार्टी।
INDIA भी इतना जोखिम नहीं उठाने वाली।
नहीं नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, वो इस जोखिम को ले ही नहीं पाएंगे, वो अपने आप को एक्सपोज नहीं कर पाएंगे। मैं तो बोलूँगा जो इस सोच के परे है वो अपने आप को एक्सपोज नहीं करने देगा, इलेक्शन टाइम है, वरना।
अच्छा, विशेष सत्र इससे पहले 7 बार बुलाया जा चुका है, लेकिन उसमें से 5 बार ऐसा हुआ कि राष्ट्रपति शासन राज्य में लगा, इस वजह से विशेष सत्र बुलाया गया। उसके बाद 2 बार ऐसा हुआ कि एक बार अंबेडकर जयंती थी और एक बार कुछ और था, मुझे वो याद नहीं आ रहा है। लेकिन इस बार जो सत्र बुलाया गया है, इससे पहले किसी को क्या आपको पता था कि हाँ इसमें क्या कुछ होने वाला है?
महिला आरक्षण वन इलेक्शन वन नेशन की जो चर्चा है वो चल रही है। महिला आरक्षण के ऊपर जैसे बात हो रही थी, आज पेश हो गया है ना। अभी कुछ और भी मेरे को लगता है कि 1-2 चीज़ें और पेश होनी बाकी हैं, पर इस बार कुछ बोलते हैं कि मौसम बदला हुआ नज़र आ रहा है, रुख बदला हुआ है और कॉन्फिडेंट है सरकार कुछ नया करने के लिए।
रुख बदला हुआ है
अब वो क्या करने वाली है ये विषय बड़ा महत्वपूर्ण होगा और हम लोग भी बिल्कुल इस पे टकटकी लगाए हुए बैठे हैं कि कुछ बड़ा होगा।
अब, बिल्कुल। और हम लोगों की नज़र लगातार बनी हुई है। आज हमने नारी शक्ति वंदन पे चर्चा की है, आगे देखते हैं कल लोकसभा में क्या होता है, राज्यसभा में क्या होता है, उसकी भी अपडेट आपको देंगे। कुछ भी महत्वपूर्ण होता है तो उसकी जानकारी सारी News World India पर आप देख सकते हैं। ऐसे वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और आगे वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आने वाले समय में 2 से 3 दिन बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं देश के लिए, आपके लिए, हमारे लिए भी।